नमस्कार मित्रों, क्या हाल चाल है और कैसे हैं? जैसा कि आप सभी को पता है, आरआरबी द्वारा ntpc ग्रेजुएट लेवल का तो पहले ही फॉर्म आ चुका था, लेकिन अंडर ग्रेजुएट लेवल का फॉर्म अब आ चुका है, अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है। सब कुछ जानेंगे सटीक से कि इसमें कौन कौन सा सब्जेक्ट पूछा जाएगा, वन में कितना नंबर का, सीबीटी टू में कितना नंबर का, कुल पद कितना है, सेल्फ स्टडी से पढ़ना है तो कैसे पढ़ेंगे, सब कुछ आपको हम बताएंगे, समझ लीजिएगा। और वो भी कम समय में एकदम सटीक जानकारी, आपको घबराना नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जानकारी से। तो जैसा कि आप थंबनेल पे ही देख सकते हैं, एकदम शॉर्ट जानकारी थंबनेल में ही ले लीजिए। RRB NTPC 10+2 notification out हो चुका है। कब से स्टार्ट होगा फॉर्म भराना, सब कुछ समझिएगा। उससे पहले जान लीजिए कि इसका जो कुल पद है वो चौंतीस सौ पैंतालीस अर्थात तीन हजार चार सौ पैंतालीस पद है। मैथ्स पूछे जाएंगे आपको सीबीटी वन में तीस नंबर का तीस प्रश्न, रीजनिंग पूछे जाएंगे तीस प्रश्न तीस number, GK and GS general awareness चालीस प्रश्न पूछे जाएंगे चालीस नंबर। और ये सभी के लिए समय आपको डेढ़ घंटा यानी कि नाइन्टी मिनट्स ही दिया जाएगा। सीबीटी टू में आएंगे तो सब में पाँच पाँच नंबर बढ़ जाएगा, सिलेबस वही रहेगा। सीबीटी वन और सीबीटी टू में आपको टेंशन नहीं लेना है, तो हमको दोनों बार तैयारी करना पड़ेगा, बिल्कुल नहीं। एक बार अगर आप सही से तैयारी करेंगे वन भी निकल जाएगा और उसी सिलेबस से लगातार फिर प्रैक्टिस करते रहेंगे सीबीटी टू भी निकल जाएगा। सब कुछ जानते हैं कम समय में, ठीक ना। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं इसका जो नोटिफिकेशन आया है इसका पीडीएफ हम टेलीग्राम पे दे दिए हैं, आप जाकर के चेक कीजिएगा, बहुत बड़ा इसका पीडीएफ है। लेकिन उस पीडीएफ में आपके ज़रूरत के अनुसार से क्या पढ़ना है, मतलब क्या समझना है और क्या नहीं समझना है, तो जो कॉमन सबका जरूरत होता है वो पीडीएफ को हम कट करके यहाँ पे लाएं, बाकी आप टोटल पढ़ सकते हैं, टेलीग्राम से जाकर के डाउनलोड कर लीजिए। ये सब लिखा गया है, कहाँ पे किसके बारे में लिखा गया है, तो जो आपको समस्या होगा नोटिफिकेशन में देख लीजिएगा किस पेज नंबर में दिया गया, आप उलट के पढ़ सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी मुद्दा जो होता है सर, इसका जो फॉर्म भराना स्टार्ट होगा ये कब से होगा, इसका नोटिफिकेशन आउट हो गया है और यहाँ पे लिखा गया है कि date of publication in RRB website, ये कब आ गया है, बीस सितंबर को इसका जो है नोटिफिकेशन आ गया है, ठीक ना। Opening of online registration of application इक्कीस सितंबर से फॉर्म भराना स्टार्ट हो, ठीक है। Closing of online registration of application कब क्लोज हो जाएगा, इक्कीस सितंबर 2024 से स्टार्ट होगा, बीस अक्टूबर 2024 को बारह बजे समाप्त हो जाएगा फॉर्म भराना। Date for fee payment after closing date इक्कीस अक्टूबर तक आप लास्ट में पेमेंट कर सकते हैं, इक्कीस से लेकर बाईस तक, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे और भी जानकारी दिया गया है, सबसे कोई विशेष लेना देना नहीं है।
लिखा है कि date for modification window for correction in application form with payment of modification fee. Please note detail filled in create an account form and choose in RRB can not be modified. RRB जो आप चूज कीजिएगा जो वो मॉडिफाई नहीं किया जा सकता है। अगर कुछ भी मॉडिफाई करना हो इसके अलावा तो आप तेईस तारीख से लेकर के एक ग्यारह तक मॉडिफाई कर सकते हैं। इसलिए जानकारी बेहतर जुटा करके अच्छा से फॉर्म भरिएगा ताकि कोई गड़बड़ी नहीं पाया जाए। उसके बाद चलते हैं कि सर ये सब तो ठीक है, टोटल वैकेंसी कितना है और किस किस पद के लिए। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ दिख रहा होगा, आपको दिख रहा होगा name of the post. Name of the post में आपको ये चीज़ दिख रहा होगा कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, ठीक ना। इसका इनिशियल पेमेंट लिखा गया है इक्कीस हज़ार सात सौ और यहाँ पे समय इसका उम्र लिखा गया है कब से कब तक का इसका उम्र होना चाहिए, ठीक ना। एक एक दो हज़ार पच्चीस तक अट्ठारह साल पूर्ण जाना चाहिए फॉर्म भरने के लिए। अट्ठारह से लेकर तैंतीस साल तक इसका एज होना चाहिए। इसका जो टोटल वैकेंसी है दो हज़ार बाईस वैकेंसी। इसी प्रकार से देखेंगे अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट उन्नीस हज़ार इसका नौ सौ सैलरी है, इनिशियल पेमेंट है, टोटल वैकेंसी तीन सौ इकसठ है। जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट नौ सौ नब्बे vacancy, trains clerk seventy two vacancy है और टोटल को ऐड करेंगे चौंतीस सौ पैंतालीस वैकेंसी आपको नजर आ रहा होगा। अगर आपको कम दिख रहा होगा बोर्ड पे तो हम जूम कर देते हैं और इसका जो है ना पीडीएफ हम तो डाल ही दिए हैं एप्लीकेशन टेलीग्राम पे, वहां से भी जाकर के आप देख सकते हैं। अब आपको क्लियर दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये टोटल वैकेंसी हो गया चौंतीस सौ पैंतालीस। अब कहिएगा कि सर इसके सिलेबस के बारे में मुझे बताइए जो ऑफिशियली आया है। तो ऑफिशियली यदि हम इसके सिलेबस के बारे में बोले, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, देखिए ये क्या लिखा गया है, first stage computer based test exam CBT one, exam duration ये मिनट्स होगा 90 मिनट्स, जनरल अवेयरनेस यानी जीके जीएस 40 प्रश्न 40 अंक का, मैथमेटिक्स 30 प्रश्न 30 अंक का, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग प्रश्न 30 मार्क्स का, और ये टोटल क्वेश्चन रहेगा 100, समय दिया जाएगा 90 मिनट्स। यहाँ पे एक चीज और आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है there will be negative marking and one by three marks shall be deducted from each wrong answer. One by three आपको कट जाएगा प्रत्येक गलत आंसर देने को, तो आपका सही था उसमें से, ठीक है। इसके बाद कहिए कि सर सीबीटी टू वाला बताइए और क्या क्या पढ़ना ये भी लिखा गया, डोंट वरी। अब सीबीटी टू वाला देखिए तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या लिखा गया है आप देख सकते हैं, में लिखा गया है सेकेंड स्टेज कंप्यूटर बेस्ड यानी कि सीबीटी टेस्ट। यहाँ भी आपको 90 मिनट का ही समय मिलेगा। जीके जीएस के लिए 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, मैथमेटिक्स 35 प्रश्न 35 marks, general intelligence and reasoning 35 प्रश्न 35 marks, total number of question 120। अब चलिए टॉपिक पे चलते हैं कि मैथ्स में क्या चीज़ से पूछा जाएगा, कौन कौन टॉपिक से, और रीजनिंग में कौन कौन से टॉपिक से पूछा जाएगा। तो यहाँ पे ये तो आपको नहीं दिख रहा होगा, बहुत छोटा छोटा लिखा गया है, पीडीएफ में आप देख लीजिएगा।
चलिए हम कोशिश करते हैं कि आपको इसमें दिखा दें क्या क्या पूछे। यहाँ पे आप देख रहे हो कि मैथमेटिक्स में कौन कौन सा चैप्टर से पूछा जाएगा, number system, decimal, fraction, LCM, HCF, ratio and proportion, percentage, mensuration, time and work, time and distance and compound interest, profit and loss, element algebra, ठीक ना, हल्का फुल्का अलजेब्रा पूछेगा, geometry, trigonometry and element statistics, ठीक है। ये था मैथ का सिलेबस जो हम पढ़ाते हैं, आप पढ़िएगा, पैंतीस में पैंतीस आप लाइएगा, डोंट वरी। रीजनिंग भी हम पढ़ाते हैं, इसमें पूछा जाएगा आपसे analogy, completion of number and alphabetical series, coding and decoding, mathematical operation, similarities and differences, relationship, analytic relationship, analytical reasoning, syllogism, jumbling, Venn diagram, puzzle, data sufficient, statement, statement, course of action, decision making, map, ये सब पढ़ाया जाएगा, समझ गए। ये रीजनिंग का सिलेबस था। जनरल अवेयरनेस में, अवेयरनेस में आपको क्या पढ़ना है देख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। जनरल अवेयरनेस में आ गया, क्या देते हैं, समझ रहे हैं बात को, क्या देख लीजिए जनरल अवेयरनेस में क्या पढ़ना है। Current events of national and international importance, जो करेंट इवेंट्स हुआ है तो आपको एग्जाम से पहले पढ़ के जाना है, ठीक ना, एग्जाम से पहले सॉरी पढ़ लेना है। गेम एंड स्पोर्ट्स पे जरूर पढ़ लीजिएगा, art and culture of India, literature, moments and palaces, तो ये सबसे भी आपको पढ़ना है, समझ लीजिए नोटिफिकेशन से। अब कहिएगा कि सर ये सब बात तो ठीक है सर, अब हमको बताइए कि पढ़ना कैसे, सेल्फ स्टडी करेंगे तो अगर हम गांव से बिलोंग करते हैं, हमें शहर नहीं जाना है क्योंकि मेरे पास उतना बजट नहीं है, खुद से स्टडी कैसे? देखिए खुद से स्टडी तो आप ऐसे कर सकते हैं, पहली बात तो आप बुक लेकर के सेल्फ स्टडी कीजिए, थोड़ा बहुत और पैसा खर्च कीजिएगा तो आप ऑनलाइन लाइव क्लास ले लीजिए, मैथ रीजनिंग की आप मेरा, मेरा क्लास ले सकते हैं। बाकी जो सब्जेक्ट बन जा, बच जाता है वो आपको जिस टीचर उस टीचर, और सेल्फ प्रैक्टिस भी कीजिए बुक्स। अब कहिए कि सर बुक कौन सा बेटर होगा, आपके सामने जो ये बुक दिख रहा होगा रेलवे का, किरण पब्लिकेशन का, तो आपको हम बता दें कि मैथ के लिए ये आपने अभी तक नहीं पढ़ा है, मैथमेटिक्स के लिए ये बुक बेटर है जिसका क्लास हम प्रतिदिन ऊपर ले रहे हैं। एक सौ दिन में ये बुक समाप्त हो जाएगा, साठवां दिन इसका चल रहा है। रीजनिंग का भी प्रतिदिन क्लास चल रहा है दोपहर दो बजे, इसका चल रहा है साढ़े दस बजे। तो हमें सामान्य जानकारी के लिए आप अगर इतना पढ़ लेते हैं ऑब्जेक्टिव के रूप में रट लेते हैं। अब कहिए कि सर जी हम कभी नहीं सामान्य ज्ञान, तो इसके साथ आप एक सब्जेक्टिव ले लीजिए, किरण पब्लिकेशन का भी आता है, गांधी जी वाला बुक, सब्जेक्टिव ले लीजिए, एकदम विश्लेषण करके किया गया है कहाँ से आपको क्या पढ़ना है। सब्जेक्टिव के बाद ऑब्जेक्टिव पढ़ लीजिए। उसके बाद अगर कहिए कि सर ये सब मेरा तैयारी हो चुका है सर, अगर ये आपका सब कुछ का तैयारी हो चुका है, आपको कुछ नहीं, ये सब बुक मत लीजिए। तब आप सीधे आ जाइए सार संग्रह एंड जीएस के लिए नॉन लीनियर यहाँ से पढ़ के आप रिवीजन लगातार जारी रखिए। मैथ रीजनिंग तो बनाने के लिए अगर आप चाहेंगे तो बुक आपको लेना ही पड़ेगा, अगर रिवीजन करते हैं तो। अगर आपका सब कुछ बढ़िया है तो यहाँ से इस बुक को लेकर के आप क्या कीजिए, रिवीजन स्टार्ट कर दीजिए। चार संग्रह सत्ताईस हज़ार प्लस फैक्ट्स दिया गया है इसमें जीके से रिलेटेड। और बोलिए कि सर जी मेरा सब कुछ ठीक है तो मैं क्या करूँ, सब कुछ ठीक है मेरा, तो आप क्या कीजिए ना कि प्रैक्टिस सेट का बुक ले लीजिए। ये प्रैक्टिस सेट का बुक आपको दिख रहा होगा, एक से साठ तक प्रीवियस वर्क ईयर का प्रैक्टिस सेट दिया गया है और साठ से लेकर इकसठ से लेकर एक सौ उनतीस तक यहाँ दिया गया। एक सौ उनतीस प्रैक्टिस सेट यदि आप कर लेते हैं इस बुक को लेकर के और सब कुछ आपका इस सब में से क्लियर है तो कहीं से कोई दिक्कत आने वाला नहीं। अब आप समझ गए होंगे कि सेल्फ स्टडी मुझे कैसे करना है, आप कितना मेहनत करना चाहते हैं ये आप पे निर्भर करता है और आप किस लेवल पे हैं उसके अनुसार से अपने घर बुक और अभी से तैयारी को कर दीजिएगा जारी तो निश्चित हो जाएगा रेलवे में नौकरी सरकारी। लेकिन तैयारी को गैप नहीं करना है, प्रैक्टिस आपको कंटिन्यू करना पड़ेगा। तो ये था शॉर्टकट जानकारी और बेस्ट जानकारी, ठीक है। तो आप सभी लोग पहले तो फॉर्म भर लीजिए और तैयारी को जारी रखिए, ठीक है। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब धमाकेदार तरीका से कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए लगातार क्लास और नोटिफिकेशन सब कुछ सटीक जानकारी के साथ लेकर के आते रहता हूँ।